नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का वीडियो जितने भी Beltron के कर्मी हैं, चाहे वो डाटा एंट्री ऑपरेटर हो, स्टेनोग्राफर हो, प्रोग्रामर हो, आईटी बॉय एंड गर्ल, उन सारे लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आज की होने जा रही है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा और आज के इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना समय बर्बाद किए हम लोग वीडियो के मेन टॉपिक पर आते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो अभी के अभी आप लाल कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाकर हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्द से जल्द आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, क्योंकि दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप में क्विकली जानकारी मैं आप सभी को प्रोवाइड करवाता रहता हूं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको आज के इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपने मेन टॉपिक पर बात करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग थंबनेल पर देखे होंगे कि Beltron कर्मी को लेकर सरकार जो है कल के डेट में जो है बैठक कर सकती है। यानी आप सोच सकते हैं कि सरकार आपके तरफ जो है देख रही है, यानी कि आपके बारे में विचार कर रही है। लेकिन दोस्तों इसके इसमें जो है क्या आपके लिए सकारात्मक परिणाम निकल सकता है, ये सिर्फ और सिर्फ Beltron कर्मी पर ही डिपेंड करता है। दोस्तों मैं आपको विस्तृत जानकारी देने का प्रयास करूंगा। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पहले भी बहुत सारा कार्यक्रम किया गया है और आगामी जो है अभी जो है दो दिन का कार्यक्रम 28 एवं 29 नवंबर को होने वाला है। जिन लोगों को अब तक पता नहीं है, मैं आप सभी को बता दूं कि बिहार राज्य डाटा एंट्री ऑपरेटर कंप्यूटर संघ के माध्यम से एवं राज्य स्तरीय डीओ एकता मंच यानी कि दोनों के संयुक्त आह्वान पर जो है 28 एवं 29 नवंबर 2023 यानी कि कल के बाद मंगलवार और बुधवार दो दिन जो है दोनों के संयुक्त आह्वान पर जो है हड़ताल रखा गया है। और ये हड़ताल जो है सभी के जिला में जो स्थल होता है धरना स्थल, वहां पर होने जा रहा है। अब दोस्तों इससे सरकार को क्या प्रभाव पड़ने वाला है, दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि संघ के माध्यम से जो हमारा रजिस्टर्ड संघ है उसके माध्यम से सारे विभाग में पत्राचार कर दिया गया है। मुख्यमंत्री से लेकर जितने भी विभाग हैं बिहार के सारे विभाग के अंदर लेटर जा चुकी है। यानी कि सरकार को पता चल चुका है कि बृहद पैमाने पर ये लोग जो है दो दिन का आंदोलन कर रहे हैं और दो दिन के आंदोलन के बाद अगर सरकार हमारी बात को नहीं मानती है तो चरणबद्ध तरीके से आगे का आंदोलन जारी हो सकता है। तो दोस्तों अब आप सभी को मैं बता दूं कि आखिर सरकार की इसमें क्या भूमिका है और इसमें आप सभी की क्या भूमिका है। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं जितने भी Beltron के कर्मी हैं, चाहे वो डाटा एंट्री ऑपरेटर हो, स्टेनोग्राफर हो, प्रोग्रामर हो, आईटी बॉय एंड गर्ल, उन सभी को मैं बताना चाहूंगा कि ये दो दिन का कार्यक्रम जो है यही आपके भविष्य को जो है तय करेगा कि आपका भविष्य किस दिशा में जाने वाला है। अगर आप सभी का बढ़ चढ़कर सहयोग नहीं मिलता है तो आप निश्चित रूप से मान जाइए कि आगामी अब कोई भी कार्यक्रम आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों का, जो लोग यहाँ दिन रात मिलकर के काम कर रहे हैं, उनका हिम्मत कहीं ना कहीं चकनाचूर हो जाएगा और उसके बाद आप आजीवन जो है बंधुआ मजदूर बनकर ही काम कर पाएंगे, आप स्वतंत्र कभी नहीं हो पाएंगे। अगर आपको स्वतंत्र होना है, अपने भविष्य को अगर उज्जवल करना है, तो निश्चित रूप से जो संघ के माध्यम से और राष्ट्रीय डीओ एकता मंच के यानी कि संयुक्त आह्वान पर जो ये आंदोलन है, उस आंदोलन में आप सभी को बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना होगा। जो लोग बार बार इस चीज़ को बोलते थे कि पिछले आठ साल में या सात साल में संघ के माध्यम से कोई काम नहीं किया गया है, उसके पीछे दोस्तों रीजन यही होता है कि जब संघ के माध्यम से या एकता मंच के माध्यम से संयुक्त आह्वान पर लोग काम करने के लिए आते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग डर जाते हैं कि हमारी सेवा वापस हो जाएगी, हमारे ऊपर विभागीय कार्रवाई शुरू हो जाएगी और उनका साथ नहीं दे पाते हैं। जब आप अपने संबर का साथ नहीं देंगे तो निश्चित रूप से समझ लीजिए कि सरकार के नज़र में आप कमजोर होंगे और जब आप सरकार के नज़र में कमजोर होंगे तो आपको लेकर सरकार कोई भी फैसला नहीं करेगी। इसलिए दोस्तों मैं बार बार आप सभी को कह रहा हूं कि इस बार का जो आगामी आंदोलन है 28 एवं 29 नवंबर, उसमें जितने भी लोग हैं सारे लोग बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे और जो लोग एक्टिव नहीं है उसको एक्टिव करने का प्रयास करेंगे। क्यों दोस्तों? क्योंकि जैसा कि आप लोग थंबनेल पर देखे होंगे, सरकार जो है यानी जितने भी विभाग है, विभाग के अध्यक्ष जो है अपनी बैठक करने वाली है और उस बैठक इसलिए करने वाली है क्योंकि सारे विभाग में लेटर संघ के माध्यम से चला गया है और विभाग ये सोच रही है कि हमारा काम प्रभावित होगा, इस काम को हम लोग कैसे निकलवा पाएंगे, उस जगह पे किसको और प्रतिनियुक्त किया जाए जो हमारा काम बाधित नहीं हो। तो सरकार पूरा विचार विमर्श इस बार करने में लग चुकी है, क्योंकि सरकार को कहीं ना कहीं इस चीज का भय हो चुका है कि इस बार शायद ये लोग मानने वाले में से नहीं है जितने भी Beltron के कर्मी हैं। अब देखिए इसमें क्या हो सकता है कि अगर आप बढ़ चढ़कर आंदोलन में भाग लेते हैं तो बहुत सारा काम है जो सरकार का बाधित होने वाला है। उसके बाद वो लोग क्या करेंगे, सारे विभाग अध्यक्ष जो है अपना एक रिपोर्ट तैयार करेंगे कि संयुक्त आह्वान पर यानी कि संघ और मंच के माध्यम से जो आह्वान हुआ है उस आह्वान पर कितना नुकसान हुआ है, यानी कि कितना काम सरकार का बाधित हुआ है। अगर सरकार का काम अधिक से अधिक बाधित होता है तो वो रिपोर्ट सरकार के पास आएगी और सरकार आपके बारे में सोचेगी कि इन लोगों के एक दो दिन के कार्यक्रम से हमारा इतना काम प्रभावित हुआ है, अगर ये अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे तो हमारा कितना काम चौपट हो जाएगा। और कहीं ना कहीं सरकार जो है, जो बिहार सरकार आगे बढ़ने की बात करती है, विकासशील की बात करती है, वो कहीं ना कहीं रुकता हुआ उनको दिखेगा। लेकिन वही दोस्तों, दोनों संघ एवं मंच के संयुक्त आह्वान के कार्यक्रम रखने के बावजूद अगर आप सभी का भरपूर सहयोग नहीं मिलता है तो कहीं ना कहीं विभाग का काम निकलता चले जाएगा। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो चोरी चुप के विभाग में जाकर काम करते हैं। तो इससे क्या होगा कि जब वो रिपोर्ट अपना निकालेंगे कि संयुक्त आह्वान करने के बाद सरकार को कितना नुकसान हुआ है, तो वो नुकसान कहीं ना कहीं कम दिखेगा। और जब नुकसान सरकार को कम दिखेगा तो सरकार आपकी हैसियत, आपकी औकात को वो नाप लेगी कि आपके पास किसी भी चीज़ की पावर नहीं है, आप अपने में हल्ला कर रहे हैं कि हम संघ है, मंच है और हमारे पास इतनी ताकत है, जबकि सरकार का काम आप बाधित नहीं कर पाए, सरकार के काम को प्रभावित नहीं कर पाए। इससे सरकार आपके बारे में कोई भी निर्णय नहीं लेगी। तो दोस्तों कुल मिलाकर मैं आप सभी को इतना ही कहना चाहूंगा कि जितने भी Beltron के data entry operator, stenographer, programmer है, वो सभी लोग अपने अपने जिला में बातचीत करें और जो धरना स्थल है, जो अनुमंडल से जो है परमिशन लिया गया है, उस परमिशन स्थल पर जाकर आप लोग संवैधानिक तरीके से अपनी बात को बढ़ चढ़ कर रखें और सरकार के काम को बाधित करते हुए संवैधानिक तरीके से अपने आप को आगे बढ़ाने का प्रयास करें।
कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी कारणवश जो है नहीं लेना चाहते हैं, चाहे वो डर के हो, चाहे जो भी कारण हो, वो आंदोलन में भाग लेना नहीं चाहते हैं। मैं उन सभी को कहना चाहूँगा कि अगर आप आंदोलन में भाग नहीं ले सकते हैं तो आप दो दिन का सीएल लगाकर घर में बैठ जाएं, वो बेहतर है, लेकिन काम पर आप लोग नहीं जाएं, क्योंकि आप अगर काम पर करने के लिए जाते हैं तो आपके पीछे जो इतने सारे लोग, चाहे वो प्रदेश के अध्यक्ष हो, सचिव हो, या फिर जितने भी ऑपरेटर संघर्ष कर रहे हैं, उस संघर्ष पर आप कहीं ना कहीं पानी फेरने का काम कर रहे हैं। यानी कि आप तो खुद जाकर उनको सहयोग नहीं कर रहे हैं और उनका आप साथ ही साथ उनका पैर भी खींचने का काम कर रहे हैं। और फिर बाद में आप ही लोग बोलते हैं कि संघ कुछ नहीं कर रहा है, मंच कुछ नहीं कर रहा है। सारे विभाग के बारे में, आशा कर्मी, तामिला, वो जो भी शिक्षक लोग हैं, सारे लोगों के बारे में सरकार सोच रही है, लेकिन Beltron कर्मी के बारे में सरकार नहीं सोच रही है। तो ये प्रश्न आपके पास उठाने का फिर कोई वजूद नहीं रह जाएगा। अगर आप चाहते हैं वाकई में सरकार Beltron कर्मी के लिए कुछ करे, तो आपको निश्चित रूप से जो है आगे बढ़ चढ़कर आपको आगामी अट्ठाईस एवं उनतीस नवंबर के कार्यक्रम में साथ देना चाहिए। जो लोग सोए हुए हैं उनको जगाने का प्रयास करना चाहिए और जो लोग आंदोलन में भाग लेने से डरते हैं उनको कम से कम घर में बैठने के लिए बोले कि वो कम से कम घर में बैठे, लेकिन कहीं ना कहीं कार्यालय में काम करने के लिए नहीं जाए। दोस्तों, यहाँ जो मैं इतना चिल्ला रहा हूँ, अपने एनर्जी को यहाँ पे मैं वेस्ट कर रहा हूँ, आप ये मत समझिए कि वीडियो बनाना वीडियो बनाने से ज़्यादा मेरे लिए ये इंपॉर्टेंट है कि आप तक सूचना पहुंचे और आप लोग इस पर जो है खरे उतरे, आप लोग संघ और मंच का साथ दे, बिना किसी छल, बिना किसी कपट, बिना किसी परपंच के आप लोग साथ आए, अट्ठाईस एवं उनतीस तारीख के कार्यक्रम को सफल बनाए। यह हमारा मुख्य उद्देश्य है। इसलिए दोस्तों मैं इतना यहाँ पर लंबा लंबा लंबी लंबी बातें कर रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों वीडियो देखने के बाद आप उम्मीद करेंगे हम कि आप सभी लोग जो है अट्ठाईस एवं उनतीस नंबर के कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर साथ देंगे। जो लोग अब तक सोए हैं उनको जगाने का प्रयास करेंगे। प्रखंड से लेकर अंचल से लेकर जिला स्तर से लेकर जो है राज्य स्तर तक ये आंदोलन होनी चाहिए। एवं अट्ठाईस एवं उनतीस नवंबर के बाद जो सरकार रिपोर्ट निकालेगी कि संयुक्त आह्वान के बाद क्या सरकार का काम ठप हुआ है, उससे सरकार को पता चल जाएगी इनकी ताकत क्या है। अगर ये अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बढ़ती है तो सरकार की जो डिजिटल बिहार बनाने की सपना है वो कहीं ना कहीं चकनाचूर होते हुए सरकार को नजर आनी चाहिए। उसके बाद ही सरकार आपके बारे में कुछ सोचेगी। दोस्तों उम्मीद करेंगे कि आज के वीडियो वीडियो के माध्यम से आप बहुत कुछ समझे होंगे, बहुत कुछ सीखे होंगे और इसका आप प्रचार प्रसार करने का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करेंगे। दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक आप लोग शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।